आज के इस वीडियो में हम लोग क्वेश्चन नंबर 21 से स्टार्ट करेंगे। पिछले वीडियो तक हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर 20 तक कंप्लीट किया था, एक्सरसाइज 32.1 KC Sinha class 12। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर 21, क्वेश्चन नंबर 21 number है, A B and C play a game if chances of their winning it in an attempt are 2/3, 1/2 and 1/4 respectively। मतलब तीन लोग हैं ए बी सी, तीनों के विनिंग का चांसेस दिया हुआ है, कितना कितना, 2/3, 1/2 and 1/4। A has the first chance followed by B and then by C। मतलब सबसे पहले ए स्टार्ट करता है, ठीक है ना, तो पहले ए को मिलेगा चांस, फिर बी को, फिर सी को, ठीक है। The cycle is repeated, और इस तरह से लगातार ये साइकिल चलता रहेगा। कब तक? Till one of them wins the game। ये तब तक चलता रहेगा जब तक कोई एक गेम जीत नहीं जाता, ठीक है ना। अच्छा, find their respective chances of winning the game। अच्छा, तो क्या है कि अलग अलग सभी का चांसेस निकालना है कि ए का चांस कितना, ए का संभावना कितना है जीतने का, बी का probability क्या होगा जीतने का, और सी का क्या होगा, सही ना। तो पहले हम लोग गिवन को लिख लेते हैं। यहाँ पे गिवन क्या है, गिवन है सबके विनिंग का probability दिया हुआ है। जैसे मैं बोल दूं probability ऑफ ए है ना, ये हम लोग विनिंग का लिख रहे हैं, तो कितना आ जाएगा 2/3। तो विन होने की probability अगर 2/3 है तो विन ना होने की probability भी हम लोग निकाल सकते हैं। तो पी ए डैश उसको बोल लेंगे, या फिर ए पे बार कह सकते हो, ए पे बार, इस तरह से एक ही बात है। 1 माइनस 2/3 कर लेंगे, 1 माइनस 2/3, तो ये कितना आएगा 3 माइनस 2 यानी 1/3 आ जाएगा, सही ना। तो जीतने की probability है ए का 2/3, तो नहीं जीतने की 1/3 आ गई। अब देखो probability ऑफ बी यानी बी के विन होने की probability कितना है, ये है 1/2 है, ठीक है ना, 1/2। तो नहीं जीतने की probability क्या होगा, बी पे बार यानी 1 माइनस 1/2 कर लेंगे तो कितना आएगा 1/2 ही आएगा। अच्छा, probability ऑफ सी यानी कि सी के जीतने का चांसेस क्या है, ये है 1/4 है, 1/4। तो नहीं जीतने के चांसेस क्या होंगे, तो सी पे बार कर देंगे, है ना, यानी कि 1 माइनस 1/4 आ जाएगा, यानी कि ये 3/4 आ गया, ठीक है ना। तो सभी का probability हमने विनिंग का और not winning का दोनों हमने लिख लिया। अब हमें करना क्या है, हमें सभी का एक एक करके probability निकालना है कि अगर गेम स्टार्ट हो और गेम कौन स्टार्ट करेगा, ए फिर बी और फिर सी, तो ए के जीतने की probability कितना होगा, सही ना, उस गेम में जीतने की probability कितना होगा। यहाँ पे लिखा find the respective chances of winning the game, है ना, हम गेम को जीतने की है ना चांसेस क्या होगा, पहले ए की, फिर बी की और फिर सी की। तो अब देखो पहले हम ए की निकाल रहे हैं, ठीक है ना, तो ए की हम निकालेंगे कैसे, तो वो सुनना। देखो यहाँ निकालना क्या है, probability ऑफ है ना A win the game, win the game, अगर ए गेम को जीतता है, सही ना, तो क्या चांसेस होंगे उसके जीतने की, तो वो हम कैसे निकालेंगे वो सुनना। स्टार्ट कौन करेगा, ए, फिर बी, फिर सी, सही ना। मान लो ऐसा हुआ कि पहले चांस मिला ए को और वो गेम जीत गया, गेम ओवर हो गया। या फिर ऐसा हो सकता है पहले चांस मिला ए को और वो गेम नहीं जीता, तो फिर चांस मिलेगा बी को, वो भी नहीं जीता, फिर चांस मिलेगा सी को, वो भी नहीं जीता, फिर से चांस मिलेगा ए को और ये जीत गया, है ना। तो हम लोग क्या कर रहे हैं, बार बार ए की विनिंग की हम probability हम देख रहे हैं, है ना, बार बार हम ए को विनर बना रहे हैं। तो सबसे पहले हम ए को विनर बनाते हैं, ठीक ना। A win the game, A जो है गेम को जीतेगा, सही है। तो देखो हो सकता है कि पहला राउंड हो और पहले ही ए गेम जीत जाए, या फिर सेकंड राउंड में जीते, या फिर थर्ड राउंड में जीते, या फिर फोर्थ राउंड में जीते, ऐसा ये चलता रहेगा इनफाइनाइट तक। तो हम लोग क्या बोलेंगे, देखो यहाँ पे बोल देंगे probability ऑफ ए और गेम जीत गया, game over. P of A का मतलब ए गेम जीत चुका है ना, पी ऑफ ए मतलब गेम जीत चुका, तो गेम ओवर हो गया। या फिर ये हो सकता है कि पहला चांस में वो ना जीते, मतलब ए बार आ गया, सही ना। अब दूसरा चांस किसको मिलेगा, बी को, और बी भी गेम नहीं जीता तो बी बार हो गया। फिर चांस मिलेगा सी को, तो पी ऑफ सी बार हो गया, ये भी नहीं जीता। फिर चांस मिला ए को और ये जीत गया, यानी कि दूसरे चांस में ये जीता है। कोई जरूरी है कि दूसरे चांस में जीते, हो सकता है तीसरे चांस में जीते, तो या फिर या मतलब प्लस, है ना, ए को चांस मिला नहीं जीता, फिर बी को चांस मिला नहीं जीता, फिर सी को मिला ये भी हार गया, है ना। फिर दोबारा ए को चांस मिला और ये भी नहीं जीता, क्योंकि दोबारा में हम यहाँ पे विनिंग करवा चुके हैं। तो यहाँ पे मान लो कि बी को मिला चांस, दोबारा नहीं मिला, नहीं जीता ये। फिर सी को चांस मिला, ये भी नहीं जीता। फिर चांस मिलेगा ए को और ये जीत जाएगा, और इस तरह से ये चलता रहेगा इनफाइनाइट तक, सही है। अब इसको सॉल्व कर देंगे तो ये probability निकल जाएगा, एक गेम एक जीतेगा, है ना, ये probability आएगा। तो ये गेम कौन जीतने वाला है, ए। तो सबसे पहले हम ए के लिए बात कर रहे हैं कि गेम ए जीतेगा, इसकी क्या probability है, यही हम लोग निकाल रहे हैं, सही ना। तो फर्स्ट चांस में जीत गया, या फिर वो सेकंड चांस में जीता, फिर वो थर्ड चांस में जीता, या फिर हो सकता है फोर्थ में, और ये चलता रहेगा इनफाइनाइट। तो अब यहाँ पे हम सभी की वैल्यू रखेंगे। तो पी ऑफ ए कितना है, तो पी ऑफ ए है यहाँ 2/3, ये हो गया 2/3। फिर प्लस में P of A bar, A bar मतलब 1/3 है, तो 1/3 into P of B bar, B bar कितना 1/2 है इंटू, फिर P of C bar, C bar कितना 3/4 है, 3/4, और फिर P of A कितना है 2/3 है, 2/3। फिर प्लस इसको सॉल्व करेंगे, P of A bar, A bar कितना है 1/3, फिर P of B bar, B bar है 1/2, फिर probability of C bar, C bar कितना 3/4, फिर probability ऑफ ए बार यानी कि 1/3, फिर probability of B bar, B bar मतलब 1/2, फिर probability of C bar, C bar कितना है 3/4, फिर probability ऑफ ए, ए कितना है 2/3, और ये चलता रहेगा इस तरह से, है ना। तो अब देखो सॉल्व करते हैं सभी को, तो ये आ जाएगा कितना 2/3, 2/3 प्लस यहाँ पे कितना आएगा, तो देखो यहाँ पे कुछ कटेगा, ठीक है ना, क्या कटेगा वो देखो, 3 से 3 कट जाएगा, 2 से 2 कट गया, ठीक है ना, तो क्या बच गया 1/12 बच गया, 1/12। फिर प्लस यहाँ पे देखो 3 से 3 कट जाएगा, ये 2 से ये 2 कट जाएगा, फिर ये 3 से ये 3 कट जाएगा, ऊपर में आ जाएगा 1, नीचे कितना आएगा 4 4 को 16, 16 3 48, 48 दूनी 96, 96 आ जाएगा, सही ना। फिर प्लस और इस तरह से और भी वैल्यू आता रहेगा, ठीक है। तो ये कब तक चलेगा, इनफाइनाइट तक चलेगा, ठीक है ना। तो ये जो सीरीज निकल के आया है इसको हम लोग ऐड करना चाहते हैं। तो ये जो सीरीज है ये कुछ खास सीरीज है, क्या है ये, जीपी है। कैसे पता चला, तो जीपी पहचानने के लिए क्या करना होता है, सेकंड टर्म को फर्स्ट टर्म से डिवाइड करेंगे, जो वैल्यू आए वही वैल्यू आना चाहिए। थर्ड को जब हम थर्ड को जब हम सेकंड से डिवाइड करेंगे तो भी वही वैल्यू आना चाहिए। देखो चेक कर लेते हैं, ये सेकंड टर्म, तो हमने लिखा सेकंड टर्म 1/12, इसको डिवाइड करेंगे किससे, फर्स्ट टर्म से, तो हो जाएगा 2/3, 2/3। इसको सॉल्व करेंगे कितना आ जाएगा 1/12 इंटू में 3/2 आ जाएगा, है ना, 3 4 जा 12, यानी कि 1/8 आ रहा है, ठीक है। ये हमने क्या किया, सेकंड को फर्स्ट से डिवाइड किया तो 1/8 आया। अगर हम थर्ड को सेकंड से डिवाइड करें तो भी इतना ही आना चाहिए, चेक कर लेते हैं। तो थर्ड है हमारा 1/96, डिवाइड करें किसको, सेकंड से, तो 1/12, तो कितना आ जाएगा 1/96 इंटू 12/1 आ जाएगा, 12 8 96 होता है, देखो 1/8 आ गया। इसका मतलब ये क्या सीरीज है, जीपी है, है ना। ये पता चल गया ये सीरीज क्या है, जीपी है। जब भी इस टाइप का प्रॉब्लम आए तो ये सीरीज जीपी का ही बनता है, ठीक है ना। तो इनफाइनाइट सीरीज का सम कितना होता है, देखो एस इन्फिनिटी क्या होता था जीपी का, तो ये होता था a upon 1 minus are होता है, ये होता है फार्मूला, ठीक है ना, सम निकालने का फार्मूला होता है। यहाँ पे ए का मतलब फर्स्ट टर्म हुआ, आर का मतलब कॉमन रेशियो हुआ। यहाँ हमने देखा था कॉमन रेशियो 1/8 आया था, यहाँ पे ए कितना है, तो ए है यहाँ पे 2/3, ए किसको बोलते हैं, जो फर्स्ट टर्म होगा, और कॉमन रेशियो कितना आया था 1/8 आया था, हमने अभी देखा था डिवाइड करके। अब इसका सम निकालेंगे, ठीक है ना। तो सम कितना आएगा, इन सभी का जो सम आएगा वो कितना आ जाएगा, a upon 1 minus are, तो ए की वैल्यू 2/3, तो हो जाएगा 2/3 अपॉन 1 माइनस are, are बोले तो 1/8, ठीक है ना। इसको सॉल्व करेंगे तो ऊपर में आ जाएगा कितना 2/3, ऊपर में आ जाएगा 2/3, नीचे आ जाएगा 8 माइनस 1 यानी कि 7/8 आ जाएगा, 7/8। इसको सॉल्व करेंगे तो 2/3 इंटू 8/7, ठीक है। तो ये वैल्यू निकल गया 8 दूनी 16 और 7 3 21, तो 16/21 इसका आंसर होगा। यानी कि एक गेम ए जीतेगा, इसकी probability है 16/21। ये कौन जीतेगा, ये ए जीतेगा, है ना। Probability of A win the game, है ना। ए के गेम जीतने की probability है 16/21। इसी तरह से हम बी का भी निकालेंगे और फिर सी का निकालेंगे, सही ना। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, चूंकि मैं इसको मिटाऊंगा उसके बाद ही बी के लिए निकालेंगे। तो अब देखो, अब हम लोग निकाल रहे हैं probability किसका, कि गेम जो है बी जीतेगा, है ना। B win the game, win the game. तो ये कैसे निकालेंगे, तो देखो पहले स्टार्ट कौन करेगा, ए। तो ए जब स्टार्ट करेगा वो विन नहीं करेगा, है ना। तो विन नहीं किया तो probability ऑफ ए बार हो जाएगा, सही ना। और फिर probability ऑफ, अब चांस मिला किसको, बी को, और वो विन हो गया, गेम जीत गया, तो गेम यहाँ पे ओवर हो गया, सी को चांस मिलेगा ही नहीं। या फिर ये हो सकता है, या फिर कि बी जो है पहले चांस में ना जीते, सेकंड चांस में जीते, तो ए को तो जिताना ही नहीं, तो ए बार हो जाएगा, है ना। probability ऑफ बी बार हो जाएगा, बी को चांस मिला ये भी नहीं जीता, क्योंकि ये दूसरे राउंड में जीतने वाला है इसमें। तो probability ऑफ सी को चांस मिलेगा, ये भी नहीं जीता, फिर ए को चांस मिला, ये भी नहीं जीता, फिर बी को चांस मिला और ये जीत गया, सही ना। और फिर probability, फिर अलग अगला लेंगे, तो फिर देखो ए को चांस मिला, ये नहीं जीता, फिर बी को चांस मिला, ये भी नहीं जीता, फिर सी को चांस मिला, ये भी नहीं जीता, फिर ए को चांस मिला, ये भी नहीं जीता, फिर बी को चांस मिला, ये भी नहीं जीता, फिर चांस मिला किसको, सी को, ये भी नहीं जीता, फिर चांस मिला किसको, ए को, ये भी नहीं जीतेगा, फिर बी को चांस मिला और ये जीत गया। और इस तरह से ये चलता रहेगा इनफाइनाइट टाइम्स, ठीक है। चलिए अब इसको सॉल्व करते हैं। तो देखो probability of A bar, A bar कितना है 1/3, तो ये आ जाएगा 1/3 इंटू में probability ऑफ बी, बी कितना 1/2, फिर प्लस लेंगे probability of A bar, A bar है 1/3 इंटू में probability of B bar, B bar है 1/2 इंटू में सी बार, सी बार है कितना 3/4, 3/4, ठीक है ना। फिर probability of A bar, A bar कितना 1/3, फिर probability ऑफ बी, बी कितना है 1/2, 1/2, फिर प्लस, अब इसके लिए लिखेंगे ए बार, ए बार बोले तो 1/3 है, है ना। फिर probability of B bar, B bar कितना 1/2 है, फिर probability of C bar, C bar कितना 3/4 है, ठीक है ना। फिर probability of A bar, A bar 1/3 है, फिर आ जाएगा probability ऑफ बी बार यानी 1/2, फिर सी बार 3/4, फिर probability ऑफ ए बार यानी 1/3, और फिर probability ऑफ ए बार, फिर बी आ जाएगा तो बी जीत जाएगा, यानी कि probability ऑफ बी 1/2 आ जाएगा, ठीक है ना। ये आया। अब इसको सॉल्व करेंगे। अच्छा ये इनफाइनाइट टाइम चलता रहेगा और ये भी जो एक जीपी बनाएगा, ठीक है ना। देखो कैसे, यहाँ पे आ जाएगा 1/6 आ गया, प्लस यहाँ पे कुछ कटेगा, 3 से 3 कट गया तो कितना आ जाएगा, अच्छा और कुछ नहीं कटेगा तो 1 बाई कितना आएगा, 4 तिया 12, 12 दूनी 24 दूनी 48, यानी कि 48 आ जाएगा, सही ना। फिर प्लस यहाँ देखो 3 से 3 कटेगा, ये 2 तो नहीं कटेगा, फिर से ये 3 और 3 कट जाएगा, क्या बचेगा, तो देखो 4 दूनी 8, 8 दूनी 16, 16 चौके 64, 64 तिया 64, 64 इंटू 6 कर लेते हैं ना, तो 6 चौके 24 का 4 बाकी 2, 6 चौके 36, 37, 38, 3 4 384 आ जाएगा, तो 1/384 आ गया, ठीक है ना, और प्लस और ये आगे चलता रहेगा। अब ये जो है ये भी क्या है, जीपी है, ठीक है ना, ये भी क्या है, जीपी है। चेक कर लेते हैं। तो सेकंड को फर्स्ट डिवाइड करेंगे तो 1/48 और डिवाइडेड बाय 1/6, तो 8 6 48 होता है, 8 6 48 यानी 1/8 आ गया, है ना, कितना आ गया, 1/8 आ गया। इसको देखते हैं तो ये 1/384 नीचे ऊपर रहेगा और 1/48 नीचे रहेगा। तो 48 से देखो ये 8 बार में करता है क्या, 8 बार में देखो, 8 बार में 8 8 जा 64, बाकी 6, 8 चौका 32 और 6, 32 और 6 38 हो जाएगा, हाँ बिल्कुल घटेगा। तो ये कट जाएगा कितने बार में, 8 बार में। तो देखो 1/8 आ रहा है, रेशियो क्या आ रहा है, सेम आ रहा है, इसका मतलब ये क्या है, जीपी में है, ठीक है ना, ये जीपी में ये पहचान लिए। अगर ये जीपी में है तो जीपी में जो इनफाइनाइट सम का जो फार्मूला होता है वो कितना होता है, ये होता है फार्मूला, है ना। तो ये फार्मूला यहाँ पर लगा देंगे, तो यहाँ पे ए कितना है 1/6 और कॉमन रेशियो कितना आया 1/8 आ गया, है ना। कॉमन रेशियो अभी आप देखें तो 1/8 आया था। तो यहाँ पे सम कितना निकलेगा, सम निकलेगा ए अपॉन ए मतलब 1/6 अपॉन में 1 माइनस are, are बोले तो 1/8। इसको सॉल्व करेंगे तो ऊपर में आ जाएगा 1/6, नीचे आ जाएगा कितना 7/8। इसको सॉल्व करेंगे तो 1/6 इंटू 8/7, तो ये कटेगा 4 2 जा 8 और 3 2 जा 6, तो 4/21 आ जाएगा। तो 4/21 इसका आंसर हो गया। अब इसी तरह से हम लोग सी का निकालेंगे, तो आप चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लो, मैं आपको सी का निकाल के दिखाता हूँ। तो आप देखो अब हम लोग सी के विन होने का चांसेस निकालेंगे, है ना, सी विन the game. तो सी कब जीतेगा, देखो उसको तो सबसे लास्ट में चांस मिला, सबसे पहले ए को चांस मिलेगा नहीं जीतेगा, बी को चांस मिलेगा ये भी विनर नहीं होगा, सी को चांस मिला और वो विन कर जाएगा और गेम हो जाएगा ओवर, यानी कि probability ऑफ हो जाएगा ए बार, है ना, इसको चांस मिला ये विन नहीं किया, चांस मिला बी को ये भी विन नहीं हुआ, चांस मिला सी को फर्स्ट टाइम चांस मिला और फर्स्ट टाइम ही ये विन कर गया और गेम हो गया ओवर। या फिर ये हो सकता है कि इसको सेकंड चांस में ये विनर बने। सेकंड चांस में बनने का मतलब हुआ कि probability ऑफ ए बार हो जाएगा, फिर हो जाएगा बी बार, फिर probability ऑफ सी बार, है ना। सी को चांस मिला लेकिन विनर नहीं हुआ, अगले चांस में होगा, फिर से ए को चांस मिला और वो विनर नहीं हुआ, फिर बी को चांस मिलेगा ये भी विनर नहीं होगा, फिर सी को चांस मिलेगा और ये विनर हो गया, सही ना, फिर प्लस, और ये इस तरह से ये चलता रहेगा, सही ना। और हमें पता है कि जीपी में ही आएगा, आप चाहो तो एक लाइन और लिख सकते हो, ठीक है। चलो अब यहाँ पे मैं इसको सॉल्व करता हूँ। तो P of A bar, A bar कितना आएगा, तो ए बार यहाँ से 1/3 1/3 into P of B बी बार कितना है 1/2, 1/2 इंटू में पी ऑफ सी, सी के जीतने के चांसेस 1/4, फिर प्लस फिर probability ऑफ ए बार यानी 1/3, फिर बी बार यानी 1/2 और probability ऑफ सी बार यानी कि 3/4 हो जाएगा। और फिर से चांस मिलेगा ए को, तो probability ऑफ ए बार कितना आएगा 1/3, 1/3, फिर बी बार यानी कि 1/2 और फिर probability ऑफ सी यानी कि सी के विन होने का चांसेस है 1/4, तो इंटू में 1/4 और प्लस ये इनफाइनाइट टाइम चलता रहेगा, ठीक है। अच्छा यहाँ पे हम लोग इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा 1 बाई 6 चौका 24 यानी 24 आ जाएगा, 1/24 प्लस यहाँ पे देखो 3 और 3 कैंसिल हो जाएगा, क्या बचेगा 4 दूनी 8 3 24, 24 दूनी 48, 48 इंटू 4 है ना, 8 चौका 32 को दो बाकी 3, 4 चौका 16, 16 17 18 19, 192 आ जाएगा, है ना। तो 1/192 आ गया और प्लस में ये आगे और भी चलता रहेगा, है ना। आप यहाँ पे एक लाइन और बढ़ा देना, हमें पता है कि ये जीपी में ही आएगा तो डायरेक्ट हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे कॉमन रेशियो कैसे निकालेंगे, तो सेकंड टर्म को यानी कि 192 को डिवाइड करेंगे फर्स्ट टर्म से 1/24 से, तो डिवाइड कैसे होगा 1/92 इंटू 24/1, 24 से डिवाइड करते हैं तो 24 से अगर हम डिवाइड करें 192 को तो ये कटेगा 6 बार में, है ना, नहीं डिवाइड कर लेते हैं इस तरह से, 12 से काटते हैं तो 12 से नहीं काटते हैं, 6 से काटते हैं, 6 से कटेगा या 3 से 9 1 10 2 12, 3 से काटते हैं तो 8 3 24, 3 से काटते हैं 6 3 18 और 6 3 चौके 12, है ना, 8 8 जा 64, 8 आ जाएगा, यानी 1/8 आ रहा है, ठीक है ना, 1/8। तो फिर से कॉमन रेशियो कितना आ गया 1/8 आ गया, ठीक है, कॉमन रेशियो आ गया 1/8। तो यहाँ पे ए की वैल्यू है 1/24, कॉमन रेशियो कितना है 1/8, तो यहाँ पे समेशन कितना आएगा a upon 1 minus are होता है, तो ए की value 1/24 divided by 1 minus r, r बोले तो 1/8, इसको सॉल्व करेंगे तो 1/24 डिवाइडेड बाई ये हो जाएगा 7/8 हो जाएगा, ये हो जाएगा 1/24 इंटू में 8/7 हो जाएगा, है ना। तो 8 3 24 यानी कि 3 बार में कट जाएगा, तो फाइनली आंसर आएगा 1/3, सॉरी 7 3 21, तो 1/21 आ जाएगा, है ना, 1/21, और ये हो गया इसका आंसर। तो मैंने एक एक करके सभी के गेम के जीतने की probability मैंने बताया, तो उम्मीद आपको ये समझ में आया होगा। तो आप इस चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। हम लोग अगले क्वेश्चन पे बात करेंगे। तो अब देखो क्वेश्चन नंबर 22, क्वेश्चन नंबर 22 में है A and B take turn in throwing two dice, है ना। ए और बी एक लगातार एक दूसरे को थ्रो करता रहेगा, है ना। फिर आगे है the first to throw a sum of 9 is awarded so that if A has the first throw their respective chances of winning are in the ratio 9:8। हमें ये प्रूफ करना है कि ए के विन होने की probability और बी के जो विन होने की probability का जो रेशियो होगा वो 9:8 आएगा, ऐसा हमें प्रूफ करना है। तो दोनों के विनिंग होने के चांसेस के probability हम लोग निकाल लेंगे अलग अलग और डिवाइड कर देंगे, रेशियो आ जाएगा। तो अब प्रॉब्लम ये है कि क्वेश्चन क्या बोला है कि दो डाइस थ्रो करना है, सही ना। A and B take turn in throwing two dice, A और बी दो दो डाइस थ्रो करेंगे, पहले ए थ्रो करेगा फिर बी थ्रो करेगा, और जिसको सम 9 आ जाएगा, यानी कि दोनों डाइस में नंबर को ऐड करने के बाद 9 आ जाए वो विनर कहला जाएगा, सही ना। तो यहाँ पे पहले हम लोग ये देख लेते हैं कि सम ऑफ जो 9 है वो आने की probability कितना है। तो सम ऑफ 9 कब कब आ सकता है इसको लिख लेते हैं। तो यहाँ पे इवेंट ई मान लेते हैं, सही ना, क्या कि गेटिंग सम 9, है ना, गेटिंग सम 9, सम 9 आने के जो इवेंट है उसको हमने ई मान लिया है। तो अब इसके अंदर कौन कौन सा एलिमेंट्स आएगा वो देखो। सम 9 कब आ सकता है, तो 1 का कॉम्बिनेशन 6 से बनेगा तो ज़्यादा से ज़्यादा 7 आ सकता है, तो 9 तो आएगा ही नहीं। 2 से 6 का बनेगा तो 8 आ सकता है, यानी कि 3 से स्टार्ट होगा, तो एक पे आ जाए 3, दूसरे पे आ जाए 6 तो 9 बन सकता है, या फिर पहले पे 4 आ जाए दूसरे पे 5 आ जाए तो 9 बन सकता है, या फिर पहले पे 5 दूसरे पे 4 आ जाए तो 9 बन सकता है सम, या फिर पहले पे 6 और एक मिनट, हाँ दूसरे पे 3 आ जाए तो 9 बन सकता है। बस इसके अलावा और कोई पेयर नहीं है जो 9 दे दे आपको, सम 9 दे दे, ठीक है ना, बस इतना ही पेयर है, यानी 1 2 3 4, यानी टोटल 5 नंबर ऑफ एलिमेंट आया ई में। तो हम ये probability निकालना चाहते हैं कि सम ऑफ 9 आने की probability कितना है, सही ना, ये तो निकालना पड़ेगा। तो अगर हम लोग सैंपल स्पेस की बात करें तो नंबर ऑफ सैंपल स्पेस कितना होगा, दो डाइस थ्रो करेंगे तो एक पे 6 आएगा, एक पे भी 6, यानी कि 36 एलिमेंट्स हो जाएंगे total. Number of sample space कितना हो जाएगा 36। तो probability ऑफ इवेंट का हम लोग कैसे निकालेंगे, नंबर ऑफ इवेंट से डिवाइड, ऊपर लिखेंगे नंबर ऑफ इवेंट को ऊपर लिखेंगे, यानी 1 2 3 4, यानी 4 ऊपर लिखेंगे नीचे 36, तो 4 से कटेगा ये 9 टाइम्स में, तो 1/9, यानी कि सम 9 आने का चांसेस है 1/9। तो नहीं आने का चांसेस कितना होगा, तो probability of E bar ई बार मतलब नहीं आने की, सम नहीं आने के चांसेस कितने हो जाएंगे, 1 माइनस 1/9, इसको सॉल्व करेंगे तो 8/9 आ जाएगा। ये सब हमने डेटा निकाल के रख लिया। अब गेम कौन शुरू करेगा, ए शुरू करेगा। पहले ए थ्रो करेगा फिर बी। तो हम लोग दोनों का रेस्पेक्टिव probability निकाल लेते हैं गेम विन होने की। तो सबसे पहले हम ए के लिए निकालते हैं कि ए जो है गेम को जीतेगा, तो probability of A win the game, win the game. बिल्कुल इससे पहले जो क्वेश्चन बनाया था उसी टाइप का ये क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए, तो पहले चांस मिला ए को और वो गेम जीत गया, तो गेम जीतने की probability क्या है, 1/9 हो जाएगा, यानी कि सम 9 आ गया तो 1/9 है ना, अब वो गेम जीत गया, कहानी खत्म। या फिर ये हो सकता है कि पहले ए को चांस मिला और वो गेम नहीं जीता, नहीं जीतने की probability 8/9, तो यहाँ लिखेंगे 8/9, फिर इंटू देंगे। अब फिर चांस मिला है किसको, बी को, और वो भी नहीं जीतेगा क्योंकि हम लोग ए को विनर बना रहे हैं, तो बी तो जीतेगा ही नहीं, तो उसको भी क्या हो जाएगा 8/9। फिर अब चांस मिलेगा ए को और वो गेम जीत जाएगा, यानी कि 1/9, जीतने का probability 1/9। या फिर तो देखो ये पहले फर्स्ट राउंड में जीता, फिर दूसरे राउंड में जीता, अब ये तीसरे राउंड में इसको विनर बनाएंगे, तो फर्स्ट राउंड में है ना ये भी नहीं जीतेगा, फिर ये भी नहीं जीतेगा बी, फिर ए को चांस मिलेगा और ये भी नहीं जीतेगा, फिर बी को चांस मिलेगा और ये भी नहीं जीतेगा, फिर ए को चांस मिलेगा और ये जीत जाएगा, है ना। और प्लस इस तरह से लगातार चलता रहेगा इनफाइनाइट टाइम्स। अब इसको सॉल्व करते हैं, तो ये आ जाए कितना 1/9 प्लस यहाँ पे आ जाएगा 8 का स्क्वायर, नीचे 9 के पावर 3 आएगा, और यहाँ पे क्या आ जाएगा 8 के पावर 4 और नीचे आ जाएगा 9 के पावर 1 2 3 4 5 5 आ जाएगा, और प्लस 1 इस तरह से चलता रहेगा, सही है। अब यहाँ पे आप देखो कि ये भी जीपी है, जीपी पहचानेंगे कैसे, तो सेकंड टर्म को फर्स्ट टर्म से डिवाइड करो, जो वैल्यू आना चाहिए सेम वैल्यू आना चाहिए थर्ड को जब हम सेकंड से डिवाइड करेंगे। चेक करते हैं तो देखो 8 का स्क्वायर अपॉन 9 का क्यूब, इसको डिवाइड करेंगे 1/9 से, तो ये बन जाएगा कितना 8 स्क्वायर बाई 9 क्यूब into में 9 चला जाएगा ऊपर, 1 आ जाएगा नीचे, है ना। ये पावर में देखो 3 है, ये पावर कितना है 3 है, तो ये इससे कट जाएगा, यहाँ पे 2 पावर बच जाएगा, यानी वैल्यू कितना आ रहा है 8 स्क्वायर और 9 स्क्वायर, बोले तो 81, सॉरी 8 8 जा 64, ऊपर से आ रहा 64 और नीचे से आ रहा 9 9 जा 81, 64/81 आ गया। अब जरा इसको चेक करते हैं, थर्ड टर्म को डिवाइड करेंगे सेकंड से, तो थर्ड मतलब 8 के पावर 4 और 9 के पावर 5, इसको डिवाइड करेंगे 8 के पावर 2 से और 9 के पावर 3 से, तो ये आ जाए कितना 8 के पावर 4 अपॉन 9 के पावर 4 इंटू में 9 के पावर 3 ऊपर जाएगा और 8 के पावर 2 नीचे रहेगा, तो यहाँ से ये कटेगा 2 बचेगा, यहाँ से भी ये कटेगा तो यहाँ पे 2 बचेगा। तो आप देखो ऊपर में आ रहा 64, नीचे आ रहा 8 8 9 9 जाए 81।
तो देखो कॉमन रेशियो सेम आ रहा है ना, 64/81 कॉमन रेशियो आ रहा है, है ना। इसका मतलब ये जीपी में ये कंफर्म हो चुका है। अब अगर ये जीपी में है और ये इनफाइनाइट सीरीज है, है ना, सम ऑफ इनफाइनाइट सीरीज, तो यहाँ पे वही फिर से फॉर्मूला लगाएंगे। सम ऑफ इनफाइनाइट सीरीज क्या होता है, a upon 1 minus are. तो यहाँ पे ए की वैल्यू कितना आया 1/9, जो फर्स्ट टर्म है, ए का मतलब फर्स्ट टर्म, और कॉमन रेशियो क्या आया था 64/90, सॉरी 81 आया था, 64/81 है ना, 64/81 आया था। अब इसका सम निकालेंगे, सम कैसे निकालते हैं, तो ऊपर में रखेंगे ए, ए बोले तो 1/9 अपॉन में 1 माइनस are, तो 1 माइनस are की वैल्यू 64/81। इसको सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा ऊपर में 1/9, नीचे आ जाएगा 81 माइनस 64, 81 माइनस 64 अपॉन में कितना 81, सही ना। अब इसको लिखेंगे 1/9 इंटू में 81 ऊपर चला जाएगा तो 81, और 81 में 64 माइनस करेंगे तो 7 4 11 7 आ जाएगा, यहाँ पे 7 और 6 गया 1, 17 आ जाएगा, है ना। 9 9 जाए 81 आ जाएगा, तो 9/17 आ गया, 9/17। तो ये हमने probability निकाला किसके लिए, ए के लिए, कि ए जो गेम जीतेगा तो उसका क्या चांसेस है, 9/17 है। इसी तरह से अब हम बी के लिए निकालेंगे और फिर दोनों को डिवाइड करेंगे और फिर रेशियो निकालेंगे, ठीक है ना। तो ये डेटा मैं बगल में लिख देता हूँ कि क्या आया था हमारे पास, 9/17 आया है ए के गेम जीतने की, ए गेम जीतेगा उसका probability आया है 9/17। अब इसी तरह से हम बी के लिए निकालेंगे, तो आप पहले स्क्रीनशॉट ले लो चूंकि मैं इसको मिटाऊंगा, इसके बाद हम लोग निकालेंगे बी के लिए। तो अब देखो यहाँ पे हम लोग बी का probability निकालेंगे, बी विन the game, है ना। बी जब गेम को जीतेगा इसका मतलब ये हुआ पहले तो चांस ए को मिलेगा तो वो गेम नहीं जीतेगा, फिर बी को चांस मिलेगा और जीत गया, फर्स्ट चांस में जीत गया बी। फिर जब अगली बार या तो ये हो सकता है कि फर्स्ट चांस मिला ए को गेम नहीं जीता, फर्स्ट चांस मिला बी को वो भी नहीं जीता, फिर जब सेकंड चांस मिला ए को वो भी नहीं जीता, और सेकंड चांस मिला बी को और वो जीत गया। इस तरह से लगातार चलता रहेगा। देखो पहले ए को चांस मिला वो नहीं जीता, नहीं जीतने की probability 8/9, सही ना। फिर बी को चांस मिला और वो जीत गया, यानी कि 1/9, क्योंकि हम बी के लिए निकाल रहे हैं तो हर बार हम लोग बी को ही विनर बनाएंगे। अब देखो फर्स्ट चांस मिला ए को वो नहीं जीता, या तो ये हो सकता है, फिर चांस मिला बी को और वो भी नहीं जीता, फिर ए को मिला चांस और वो भी नहीं जीता, नहीं जीतने का 8/9 और जीतने का 1/9। फिर चांस मिला किसको, देखो ए को चांस मिला नहीं जीता, बी को मिला नहीं जीता, फिर ए को मिला नहीं जीता, फिर बी को मिलेगा और वो जीत गया, है ना। हमें बार बार बी को विनर बनाना है क्योंकि बी के लिए निकाल रहे हैं। फिर ए को चांस मिलेगा नहीं जीता, बी को चांस मिला ये भी नहीं जीता, फिर ए को चांस मिला वो भी नहीं जीता, फिर बी को चांस मिला और ये भी नहीं जीता, है ना। फिर बी को चांस मिला, देखो ए को चांस मिला नहीं जीता, फिर बी को, फिर ए को, फिर बी को, फिर ए को मिलेगा और वो भी नहीं जीतेगा, और फिर बी को मिलेगा और वो जीत जाएगा, और इस तरह से ये लगातार चलता रहेगा, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे तो सॉल्व करेंगे कैसे, तो 8 अपॉन में 9 का स्क्वायर है ये, और ये आ जाएगा 8 के पावर 3 और 9 के पावर 4 आ रहा है। यहाँ पे आ जाएगा 8 के पावर कितना 8 के पावर 5, यहाँ पे आ जाएगा 9 के पावर 1 2 3 4 5 6, 9 के पावर 6 आ जाएगा, और ये लगातार चलता रहेगा, सही ना। ये भी इनफाइनाइट सीरीज है, किसका, जीपी का। जीपी पहचानने का तरीका फिर से वही करो आप। जीपी पहचानने के लिए देखो सेकंड टर्म ये फर्स्ट टर्म डिवाइड करके चेक कर लो, तो 8 क्यूब अपॉन 9 के पावर 4 डिवाइड करेंगे तो 9 स्क्वायर ऊपर चला जाएगा और 8 आ जाएगा नीचे। यहाँ से ये कटेगा स्क्वायर बचेगा, यहाँ से ये कटेगा स्क्वायर बचेगा। 8 का स्क्वायर 64 और 9 का स्क्वायर 81, 64/81 कॉमन रेशियो आएगा। आप निकाल के चेक कर लेना, इतना ही आएगा, ठीक है ना, हर एक केस में। तो इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ भी फिर से 64/81 इसका कॉमन रेशियो आ रहा है। तो ए कितना है, ए आ गया 8/9, 9 का स्क्वायर, तो 9 का स्क्वायर मैं कर दूँ 81, सही ना। और यहाँ पे कॉमन रेशियो कितना आया था, 64/81 आया था। तो सम निकालेंगे, सम कैसे निकालेंगे, तो सम निकालने के लिए ए को हम लोग ऊपर रखेंगे, a upon 1 minus are होता है। देखो ए की वैल्यू 8/81 और 1 माइनस are, are बोले तो 64/81, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे तो 8/81 नीचे रहे, ऊपर रहेगा 8/81, ये 81 चला जाएगा ऊपर, और यहाँ 81 में 64 माइनस करेंगे तो यहाँ आ जाएगा 17 आ जाएगा, सही ना। 81 में 64 माइनस करेंगे 17 आएगा, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, तो देखो 81 से 81 कट गया, क्या आ गया 8/17 आ गया, 8/17। तो बी के लिए भी probability आ गया। अब हम लोग रेशियो निकालेंगे, है ना, रेशियो ऑफ रेस्पेक्टिव probability, है ना, रेस्पेक्टिव probability, ठीक है, वो कितना आएगा, तो हम लोग पहले ए के लिए ऊपर रखेंगे, ए के लिए कितना था 9/17 और बी के लिए कितना है 8/17। तो आप देखो 17 17 कैंसिल हो गया, क्या बच गया 9/8, तो रेशियो आ गया 9:8 और ये हो गया प्रूफ। हमें यही प्रूफ करना था कि दोनों के गेम के जीतने का जो चांसेस की जो probability होगा वो 9:8 आएगा, और ये हो गया प्रूफ। तो उम्मीद आपको ये समझ में आया होगा। तो आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। हम लोग अगले क्वेश्चन पे बात करेंगे। तो अब देखो अगला क्वेश्चन है 23 नंबर, क्वेश्चन नंबर 23। इसमें लिखा है if A and B are two events such that P of A is equal to 0.5, P of B is equal to 0.7 and P of A union B is equal to 0.8, find the probability P of A by B and P of B by A. Conditional probability निकालना है। जो गिवन है उसको पहले लिख लेते हैं। देखो गिवन क्या है, गिवन है probability ऑफ ए कितना है 0.5 है, P of A 0.5, P of B है 0.6, 0.6 और P of A union B, P A union B वो दिया है 0.8, है ना, 0.8। फाइंड करना है क्या, P of A by B निकालना है, A given B, है ना, ये निकालना है, और फिर probability of B given A ये निकालना है। ये दोनों probability हमें निकालना है। तो ये तो Conditional probability है, मैंने आपको बताया हुआ है क्या कि अगर P of A by B है यानी कि A given B हुआ, इसका मतलब हुआ probability of A given B, यानी कि जो नीचे वाला है वो हमारे लिए सैंपल स्पेस हो जाएगा, और जो हमारा ऊपर में A है, A ढूंढेंगे, कहाँ ढूंढेंगे, B के अंदर ही ढूंढेंगे A को, सही ना। मैंने आपको बताया हुआ था क्या कि देखो P of A by B का मतलब होता है कि probability ऑफ A निकालना है, कंडीशन बस ये है कि B को क्या रखना है, सैंपल स्पेस रखना है, ठीक है। जैसे देखो मान लो ये A है और ये है B, ठीक है ना, ये A है और ये B है, इस वाले एरिया को हम लोग A intersection B बोलते हैं, ठीक है। अब जब probability ऑफ A निकालना है, गिवन B है, तो इसका मतलब ये हुआ कि जो गिवन है वो हमारे लिए सैंपल स्पेस हो गया, तो गिवन क्या है, B है, तो B हमारे लिए सैंपल स्पेस हो गया, तो सैंपल स्पेस ये पूरा हो जाएगा यहाँ पे, है ना। ये जो मैं कलर कर रहा हूँ ब्लू से, ये पूरा क्या हो जाएगा, सैंपल स्पेस, पूरा का पूरा B हो जाएगा, सैंपल स्पेस हो जाएगा, सही ना। अब इस सैंपल स्पेस के अंदर ढूंढना है किसको, A को ढूंढना है। तो इस B के अंदर A वाला जो पार्ट है वो सिर्फ इतना होगा, है ना, ये जो कॉमन सा एरिया है इसी के अंदर A पाया जाएगा, है ना, जो B के अंदर भी है। इसी B के अंदर A को ढूंढना होता है, है ना, बाहर A को नहीं ढूंढेंगे, B के अंदर ही A को ढूंढेंगे, सही ना। तो इसका मतलब ये हुआ कि ऊपर रखेंगे सैंपल स्पेस, सॉरी ऊपर रखेंगे नंबर ऑफ इवेंट, तो नंबर ऑफ इवेंट कितना हो जाएगा, B के अंदर A कौन है, बस इतना सा पार्ट है, यानी ऊपर में आ जाएगा A intersection B, और यहाँ पे नंबर ऑफ एलिमेंट लिख लेंगे, और पूरा का पूरा B ले लेंगे नीचे, यानी कि number of element in B। ये होता है इसका फार्मूला। और मैंने आपको दिखाया था कि अगर मैं इस सैंपल स्पेस से ऊपर नीचे डिवाइड कर दूं तो इसका फार्मूला निकल के आया था कि probability of A intersection B और divided by probability of B, ये भी फार्मूला होता है इसका। अब इसी को देखते हुए यहाँ पे ये क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करेंगे। और इसके बाद हम लोग कुछ अलजेब्रा देखे थे, किसका, probability से रिलेटेड कुछ अलजेब्रा देखे थे। जो सेट थ्योरी में अलजेब्रा हम लोग पढ़े थे वही चीज़ें probability में भी यूज होता है, ठीक है। देखो जैसे आपने पढ़ा था क्लास 11 में क्या, number of element in A union B is equal to, है ना, एक फार्मूला था आपने पढ़ा था क्या सेट थ्योरी में क्लास 11 में कि number of element in A union B is equal to number of element in A plus number of element in B minus number of element in A intersection B, ये फार्मूला आपने पढ़ा था। या फिर आपने ये पढ़ा होगा सेकंड नंबर कि number of element in A intersection B, इस चीज को हमने इधर कर दिया, इसको उठा के इधर कर देते हैं, तो ये हो जाएगा number of element in A plus number of element in B minus number of element in A union B।
बस यहाँ पे जहां जहां n लगा है वहां वहां p लगा देना है, बस probability में बस यही होगा कि n के जगह p आ जाएगा। A union B, probability of A union B is equal to probability of A plus probability of B minus probability of A intersection B। जैसे इसके लिए लिखना है तो क्या लिखेंगे, probability of A intersection B is equal to probability of A plus probability of B minus probability of A union B। ये होता है अलजेब्रा। तो सेट थ्योरी में जो अलजेब्रा आपने पढ़ा था वही चीजें probability में भी यूज होगा, सही ना, बिल्कुल एज it is use होगा। तो अब देखो यहाँ पे क्या पूछा जा रहा है कि probability of A by B यानी कि probability of A given B पूछा जा रहा है। तो इसका फार्मूला होता है probability of A intersection B divided by probability of B, यही फार्मूला होगा इसका। तो अगर हमें इसका वैल्यू चाहिए है probability of A given B, तो हमें ए इंटरसेक्शन बी का probability चाहिए होगा, लेकिन यहाँ पे ए यूनियन बी दिया हुआ है, इंटरसेक्शन दिया नहीं है। तो सबसे पहले हम लोग इंटरसेक्शन निकालेंगे, कैसे, इस वाले फार्मूले से, ठीक है ना। उसके बाद हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। चलिए तो मैं इसको मिटा दूं, ये तो मुझे आपको पता होगा, ये मैंने ऑलरेडी बता रखा है फर्स्ट वीडियो में। तो अब देखो, अब हम लोग बात करेंगे क्या कि probability of A given B कैसे निकाला जाए, ठीक है। उसके लिए हम लोग probability of A intersection B निकालने वाले हैं। तो देखो ए इंटरसेक्शन बी कैसे निकलेगा, यहाँ पे देखो ए यूनियन बी दिया हुआ है, तो हम लोग निकालेंगे probability of A intersection B, probability of A intersection B। तो इसका फॉर्मूला अभी अभी हमने देखा क्या कि probability of A plus probability of B minus probability of A union B। अगर आप यहाँ पे इंटरसेक्शन निकालते हैं तो यहाँ पे माइनस में यूनियन आएगा, अगर आप यहाँ पे यूनियन निकालते हो तो यहाँ पे माइनस में इंटरसेक्शन आता है। यही हमने फॉर्मूला देखा है। अब यहाँ पे वैल्यू रखेंगे तो probability ऑफ ए कितना है, ए की probability 0.5 है प्लस बी की probability है 0.6 और ए यूनियन बी की probability है 0.8। अब इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा, 6 5 11 यानी 1.1 माइनस 0.8, तो ये आ जाएगा कितना, 0.3 आ जाएगा, ठीक है। तो probability आ गया किसका, ए इंटरसेक्शन बी आ चुका है। तो अब हम लोग निकालने जा रहे हैं probability of A given B, है ना, ये निकालेंगे, यही दो वैल्यू हमें निकालना है। तो पहले हम इसको निकालेंगे। इसका फॉर्मूला क्या होता है कि probability ऑफ ये जो दोनों दिया हुआ इसी का इंटरसेक्शन, तो ए इंटरसेक्शन बी अपॉन में जो नीचे वाला है उसका probability यानी probability ऑफ बी। अब इसमें वैल्यू रख देते हैं, सॉल्व कर देंगे। तो इसका वैल्यू कितना है 0.3 अपॉन में इसका वैल्यू पी ऑफ बी दिया हुआ 0.6, 0.6, ये पॉइंट से पॉइंट हट जाएगा तो 3 2 या 6 यानी कि 1/2 आ गया। तो probability of A given B कितना है, 1/2 आया। अब हम लोग दूसरा निकालेंगे probability of B given A, तो इसका मतलब ये हुआ कि ऊपर में रखेंगे क्या, probability ऑफ इन दोनों का इंटरसेक्शन, तो B intersection A और divided by probability of A, नीचे वाले की probability. अब आपको ये पता होना चाहिए कि A intersection B हो या B intersection A हो, दोनों एक ही बात होता है। A intersection B मतलब A और B में कॉमन लेना, तो चाहे आप A और B में कॉमन लो या फिर B और A में कॉमन लो, दोनों बात एक ही है। तो इसका मतलब इसका भी वैल्यू कितना हो जाएगा, 0.3 हो जाएगा। तो 0.3 अपॉन में probability ऑफ A, A की probability 0.5 है, तो यहाँ आ जाएगा 0.5। इसको सॉल्व करेंगे तो यह आ जाएगा कितना, 3/5 आ जाएगा। तो लो जी, दोनों आंसर आ चुका है। तो उम्मीद आपको ये समझ में आया होगा। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। हम लोग अगले क्वेश्चन पे बात करेंगे। तो आप देखो क्वेश्चन नंबर 24, क्वेश्चन नंबर 24 है, if P of A is equal to 0.7, P of B is equal to 0.5 and P of B given A is equal to 0.5, then find P of A given B and P of A union B। फिर से उसी टाइप का क्वेश्चन है। तो सबसे पहले हम लोग गिवन लिख लेते हैं। देखो गिवन में क्या है, गिवन में probability ऑफ ए दिया है कितना, 0.7, ठीक है, 0.7। अच्छा, probability ऑफ बी दिया 0.5, probability ऑफ बी दिया है 0.5, ठीक है, और probability दिया है A given B, probability A given B is equal to, इसका वैल्यू है 0.5, ये भी है 0.5। तो हमें क्या फाइंड करना है, probability of A by B दिया है ना, ये बी बाई ए दिया हुआ था, सॉरी बी बाई ए है, बी और गिवन ए, बी गिवन ए ये दिया हुआ है, ठीक है ना। Probability of B given A 0.5, तो फाइंड करना है probability of A given B, ये फाइंड आउट करना है, ठीक है। और एक चीज और निकालना है, probability of A union B, probability of A union B, ये भी फाइंड आउट करना है। ये दो वैल्यू निकालना है। तो फिर से हम लोग उसी फॉर्मूले का यूज करेंगे। तो देखो सबसे पहली चीज तो ये कि आपको पता होना चाहिए probability of A given B निकालना हो तो probability of A intersection B given होना चाहिए। यहाँ पे ना यूनियन गिवन है ना इंटरसेक्शन गिवन है। इसका मतलब ये हुआ कि हम लोग इस वाले रिलेशन का यूज करना शुरू करेंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पे लिखा है क्या कि probability of B by A, B given A, तो इसका फार्मूला क्या होता है, इसका फार्मूला होता है probability of B intersection A divided by probability of A, ये होता है फार्मूला इसका। इसमें इसका वैल्यू दिया हुआ कितना है, इसका वैल्यू है 0.5, तो यहाँ हो जाएगा 0.5 is equal to probability of B intersection A, ये तो हमें दिया हुआ नहीं है तो इसको हम लिख देंगे B intersection A अब अपॉन में probability ऑफ ए गिवन है कितना, 0.7, तो जाएगा 0.7 हो जाएगा। तो यहाँ इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो मिल जाएगा probability of B intersection A आ जाएगा, कितना आएगा 7 5 35, यानी कि 0.35 आ जाएगा, ठीक है ना। तो बी इंटरसेक्शन ए बोलो या ए इंटरसेक्शन बी एक ही बात है। अब यहाँ पे A intersection B intersection A आ चुका है, तो हम लोग इसको पहले निकाल लेते हैं, probability of A given B। तो इसका फार्मूला होता है probability of A intersection B और divided by probability of B। तो देखो ए इंटरसेक्शन बी की probability इसी के बराबर होगा, यानी कि 0.35 आएगा, divided by probability of B, B की probability 0.5 है तो 0.5, 0.5 को यहाँ पे 5 0 कर दे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तो पॉइंट से पॉइंट हटा देंगे तो ये कटेगा कितना हो रहा है 7 5 35 और 10 5 50, यानी कि 7/10 आ जाएगा। तो ये probability ऑफ ए आया गिवन बी। अब हमें निकालना है probability of A union B। तो probability of A union B निकालने का फार्मूला क्या होता है, ये होता है probability of A plus probability of B minus probability of A intersection B, है ना, ये होता है फार्मूला। तो यहाँ पे probability ऑफ ए कितना दिया हुआ है 0.7, तो यह आ जाएगा 0.7 plus probability of B 0.5 minus probability of A intersection B। तो बी इंटरसेक्शन ए बोले या ए इंटरसेक्शन बी एक ही बात है, तो 0.35 आ जाएगा। तो ये कितना होगा 7 5 12, यानी कि 1.2 आएगा माइनस 0.35, तो कितना आ जाएगा 0.85 आएगा। चेक कर लेते हैं, 5 5 10 जो बाकी एक, 8 3 11 और 1 12, सही है। तो 0.85 इसका आंसर होगा और इसका आंसर होगा 7/10, सही है ना। तो उम्मीद है आपको ये समझ में आया होगा। तो आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। हम लोग अगले क्वेश्चन पे बात करेंगे। तो आप देखो क्वेश्चन नंबर 25, क्वेश्चन नंबर 25 में है a die is rolled twice and the sum of the numbers appearing on them is observed to be 7। दो डाइस हमने रोल किया और क्या नोटिस कर लिया गया कि सम 7 आना चाहिए, है ना, वो नोटिस कर लिया गया। What is the conditional probability that the number 2 has appeared at least 1? Question ये है कि दो डाई को हमने रोल किया तो हमें पहले से पता है कि सम 7 कहाँ कहाँ आ जाएगा, तो वो आप पहले लिख लो कि सम 7 किस किस में आ रहा है, वो हमारे लिए सैंपल स्पेस होगा। और इसी में से हम लोग ढूंढेंगे क्या कि कम से कम 1 2 आना चाहिए, 1 2 आना चाहिए इसमें, है ना, कम से कम 1 2 आना चाहिए। A die is rolled twice, है ना, दो बार रोल करेंगे, and the sum of the numbers appearing on them is observed to be 7। पहले से ऑब्जर्व कर लिया गया है, इसका मतलब वो चीज़ पहले से गिवन है और जो गिवन है वो हमारे लिए सैंपल स्पेस होता है। तो सम आना चाहिए 7, वो हमारे लिए गिवन है, सही ना। तो हमारे लिए गिवन इवेंट कौन हो जाएगा ना, तो यहाँ पे आ जाएगा गिवन क्या कि इवेंट ई मान लेते हैं, है ना, कि ऑब्जर्व इवेंट, है ना, ऑब्जर्व इवेंट ये ऑब्जर्व इवेंट है ना, हमने ई को ऑब्जर्व कर लिया है, सही है। अच्छा, probability क्या निकालना है, probability निकालना है, चलो उसको एफ मान लेते हैं। क्या किसकी probability निकालना है कि what is the conditional probability that the number 2 has appeared at least 1। Number 2 जो है कम से कम एक आना चाहिए। Number 2 appeared at least one, at least one, ये हमने एफ मान लिया इसके इवेंट को। तो अब देखो इसके अंदर कौन कौन आ जाएगा। ऑब्जर्व इवेंट क्या है, सम 7, सम 7 जो होगा इसको, इसके जो एलिमेंट्स होंगे उसको ऑब्जर्व कर लिया गया, ये हमारे लिए गिवन हो गया। अब उसके अंदर ढूंढेंगे कि कम से कम एक दो उसमें कौन किस किस में आ रहा है, वो हमारे लिए हो जाएगा एफ, ठीक है ना। तो अब देखो यहाँ पे इसमें कौन कौन आएगा, इसको अगर हम लोग देखें तो इसमें कौन कौन सा एलिमेंट्स आ जाएगा जिसमें सम 7 हो। तो सम 7 कैसे कैसे आ सकता है, दो डाइस को थ्रो करेंगे तो एक में आ जाए 1, दूसरे में आ जाए 6, तो आ जाएगा सम 7। पहले में आ जाए 2, दूसरे में आ जाए 5, तो सम 7 आ जाएगा। या फिर पहले में आ जाए 3, दूसरे में आ जाए 4, तो सम 7 आ जाएगा। फिर 4 और 3 आ जाएगा तो 7 हो जाएगा। या फिर आ जाएगा कितना 5 और 2, या फिर आ जाएगा 6 और 1। ये कंडीशंस है क्या आने का, सम 7 आने का। तो इसमें कितना नंबर ऑफ एलिमेंट हो गया, 1 2 3 4 5 6। तो ये आ गया हमारा टोटल सैंपल स्पेस। किसके लिए, उस Conditional probability के लिए। हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है probability ऑफ किसका, एफ का निकालना है कि कम से कम एक दो अपीयर्ड होना चाहिए, एटलीस्ट 1, ठीक है ना। और गिवन क्या रहेगा, गिवन रहेगा ई, ई मतलब सम 7 गिवन है। तो अब इसका probability कैसे निकालेंगे, तो डिवाइड करेंगे किससे, नंबर ऑफ सैंपल स्पेस नीचे लिखेंगे। तो सैंपल स्पेस कौन हुआ, number of element in E. तो ई जो एलिमेंट है वो कितना है उसमें, 1 2 3 4 5 6 है, तो यहाँ पे 6 लिख देंगे, ठीक है ना। अब यहाँ पे देखेंगे क्या, number 2 appeared at least 1, इसके अंदर ढूंढेंगे कहाँ पे कम से कम एक बार 2 आ रहा है, दो बार 2 आ रहा है वो भी चलेगा, कम से कम एक बार 2 आना चाहिए। देखो एक बार 2 यहाँ पे आ रहा है, एक बार 2 यहाँ पे आ रहा है, तो नंबर ऑफ एलिमेंट कितना हो गया, 2 हो गया, तो यहाँ पे लिखेंगे 2 बस। अब इसको सॉल्व कर दो, आंसर हो गया। फिर से मैं आपको समझा देता हूँ। देखो इसने बोला था probability निकालिए किसका, कम से कम 1 टाइम 2 आएगा, तो उसको मैंने एफ नाम दिया था कि वन टाइम इसमें 2 आएगा, उसको मैंने एफ नाम दिया था। और सम 7 आएगा, उसका नाम हमने दिया है ई। तो हमें Conditional probability निकालना है किसका, जिसमें कम से कम एक बार 2 आए, यानी कि एफ को ऊपर रखेंगे और ई रहेगा हमारे लिए गिवन। तो मैंने आपको बताया था कि जो गिवन है वो हमारे लिए सैंपल स्पेस होगा, उसको हम नीचे रखेंगे। तो number of element in E कितना है उसमें 6 है।
अब उसके अंदर ढूंढेंगे, इसी ई के अंदर ढूंढेंगे एफ को, कि कम से कम एक बार दो कहाँ कहाँ आ रहा है। तो एक बार ए यहाँ पे आ रहा है, एक बार वहाँ पर, टोटल आ जाएगा 2, यानी इसको सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा 1/3। तो इसका आंसर हो जाएगा 1/3। तो उम्मीद है आपको ये समझ में आया होगा। अब हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। देखो क्वेश्चन नंबर है 26। 26 में लिखा है 26, देखो 26 में क्या है वो सुनना। Two coins are tossed, what is the probability of occurrence of two tails if it is known that at least one tail coming up। ये गिवन है कि कम से कम एक टेल आएगा, तो जो गिवन है वो हमारे लिए सैंपल स्पेस हो जाएगा, सही ना। तो यहाँ पर मैं दो probability मान लेता हूँ, एक ई और एक एफ, है ना। ई मान लेता हूँ क्या कि at least one tail coming up, ये गिवन है। ये क्या है, ये के पार्ट हमारा क्या है, गिवन है, सही ना। फिर से पढ़ लेते हैं, ठीक है ना। क्या, if it is known that at least one tail comes up, है ना, कम्स अप लिख लेते हैं, ठीक है ना, कम्स अप, ये गिवन है। तो ये जो गिवन है ये हमारे लिए सैंपल स्पेस का काम करेगा। तो इसमें क्या बोला कि एट लीस्ट वन टेल, कम से कम एक टेल आना चाहिए। तो आप सोचो दो कॉइन को अगर हमने टॉस किया तो क्या क्या आ सकता है, head head, head tail, tail head और टेल टेल आ सकता है। तो उसमें किसको हमें कंसिडर करना है, इसमें कंसिडर करना एट लीस्ट वन टेल, एक टेल आना चाहिए कम से कम। तो हेड टेल ले सकते हैं, फिर टेल हेड ले सकते हैं और फिर टेल टेल भी ले सकते हैं। कम से कम एक टेल आना चाहिए। तो इसका मतलब ये कि दो टेल भी चलेगा, कम से कम बोला एक टेल, यानी कि एक से ज़्यादा भी चल सकता है, ठीक है ना। अब देखो, अब यहाँ पे दूसरा मान लेते हैं एफ, उसमें क्या बोला गया, ये हमने मान लिया एफ। अब हमें किसका probability निकालना है, two coins are tossed, what is the probability of occurrence of two tails, दो टेल आने की probability निकालना है। तो दो टेल हम कहाँ ढूंढेंगे, इसी सैंपल स्पेस में ढूंढेंगे। जो गिवन है वो हमारे लिए सैंपल स्पेस है, सही ना। तो यहाँ पे दो टेल कहाँ पे आ रहा है, सिर्फ यहाँ पे आ रहा है, यानी कि एक ही एलिमेंट आ जाएगा टी टी वाला, है ना, यही एलिमेंट सिर्फ इसमें आएगा, ठीक है ना, ये एलिमेंट आ जाएगा एक ही। तो यहाँ पे बोलेंगे नंबर ऑफ एलिमेंट 1 हो गया, यहाँ पे नंबर ऑफ एलिमेंट 3 हो गया। तो probability निकालना है किसका, एफ का निकालना है, कब, जब गिवन हो ई, ये गिवन है, इसका probability निकालना है। तो probability ऑफ एफ निकालना है जब ई गिवन है। तो फार्मूला क्या बोले थे हमने कि जो number of element in E होगा वो सैंपल स्पेस होगा, तो उसमें कितना एलिमेंट है, 1 2 3, तो यहाँ पे 3 नीचे आएगा। और number of element in F ये हमारे लिए इवेंट हो जाएगा, है ना, तो इसी के अंदर ढूंढेंगे तो यही मिला, तो एक आ गया 1। अब ये तो सॉल्व हो गया, तो ये हो गया इसका आंसर। तो उम्मीद आपको ये समझ में आया होगा। तो आज के वीडियो का हम लोग यहीं पे रोकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को आप लाइक कर दें, अपने दोस्तों में शेयर कर दें, और अगर आप चैनल में पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें, ताकि जैसे मैं कोई नया वीडियो डालूंगा आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा।